जैस्री करश्ण मित्रों मित्रों आज आपको हम बताने जा रहें देनिक राशी फल दिनांक 5 फरवरी 2022 शनी बार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रश्टीव भगवान शनी देव की क्रपा से आज 12 में से 7 राशियों को भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा इन 7 राशियों में आज हैं वरशब, मिथुन, करक, कन्या, तुला, मकर और मीन राशी वाले लोग वहीं अन्य राशियों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे तो मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत थे आपके अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्य का राशी फल नई नई ग्यानवर धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज मागमाश शुकल पक्ष की पंचमी तिथी है शनीवार का दिन है आज दिन की सुरवात उत्रा भादरपद नक्षत्र से होगी और मीन राशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुरियो दई प्राताहकाल साथ बच के साथ मिनिट पर होगा और सुरियास तसाम के 6 बच के 3 मिनिट पर होगा आज राशुकाल प्राताहकाल 9 बच के 51 मिनिट से आरंब हो करके प्राताहकाल 11 बच के 13 मिनिट तक राशुकाल रहेगा तो आज राहू काल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारे शुरू नहीं करें इस समय अवदी में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें आज दिसा सूल लहेगा पूर्व दिसा में तो आज के दिन आप पूर्व दिसा की और मुख करके कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारे शुरू नहीं करें पूर्व दिसा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आज आपके लिए अतियावश्यक हो तो आज उड़ा दखा करके या अपने इस्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक सदिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं और आज का सरवस्रेष्ट अतिसरेष्ट महुर्त अभी जीत महुर्त आरंब होगा दोपहर बाराह बच के तेरह मिनिट से आरंब हो करके दोपहर बाराह बच के सत्तावन मिनिट तक सरवस्रेष्ट वा शुब महुर्त रहेगा इस महुर्त में आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कार्य आरंब कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारिया आप करना चाहते हैं तो इस महुर्त में आप कर सकते हैं तो अब जानिये अपनी जन्म राशी के अनुसार आज आपके भागे के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशी के अनुसार क्या खास उपाई करना चाहिए जिससे की दिन आपका शुब रहे और कारी छेतर में भी आपको सफलता मिले तो मेंस राशी से आरंब करते हैं मेंस राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि सांसारिक द्रश्टी कौन से आज का दिन आपके लिए कुछ बदला हुआ रहेगा भोतिक सुक्सिवधाम वाली वस्तों की खरीदारी आप कर सकते हैं विपिरित लिंग के साथ अच्छा समय व्यतित करने का समय रहेगा किसी व्यक्ति की मदद के लिए आगे आएंगे तो दिन आपके लिए उत्तम होगा और कारिछेतर में सत्रों को पराजित आप कर पाएंगे और नए काम की रूप रेखा आप बना सकते हैं विध्यार्थी वरग के लिए समय अतिव उत्तम हैं अगर किसी सिक्षण सुंस्थान में एड्मिशन आपको प्राप्त करना है तो आपके लिए मार्ग आज प्रसस्त हो सकेंगे माता के स्वास्त का आज विशेश ध्यान रखें तो आज आपको भाग्यकासांत सत्यासी प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्यकासाली अंकछे है शुबरंग आपका पीला रंग है पीले रंग का प्रियो कारिच्षेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी छेत्र में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्राताहकाल इस्नान करने के पश्चात भगवान शनी देवता की यथा शक्ती पूजन करें श्रीफल चड़ा करके शमी पत्र अरपित करें और ओम रवी पुत्राई नमा इस महा मंतर का अधिक सधिक संख्या में जाप करें एसा करने से कारी छेत्र में आपको विशेश सफलता मिलेगी अगली राशी है व्रशब व्रशब राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि अपनी योग्यता को विक्सित करने का अवसर आपको मिलेगा और रोजगार से संबंद ज्यादातर युवाओं की चिंताएं खत्म होगी माता पिता की सेवा का अवसर प खराब हो सकते हैं आज जो है संतान के विभा से संबंदित कोई शुब सूचना आपको मिल सकती हैं आज के दिन शेयर मार्केट में निवेस करना आपके लिए फाइदे मन रहेगा तो आज आपको भाग्यका साथ 85 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्यशाली अंक तीन हैं शुब रंग आपका नीला रंग हैं नीले रंग का प्रियो कारीचेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारीचेत्र में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्राता है कालिष्णान करने के पश्चात शनी देवता के मंदिर में काले वस्तर में काले उड़त रखकर के दान करें और शमी पत्र चड़ावें और ओम शम सनेश्चराइनमा इस महा मंतर का अधिक सधिक संख्या में जाप करें ऐसा करने से कारेच्षेत्र में आपको विशे सफलता मिलेगी अगली राशी है मिथुन मिथुन राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कारेच्थल पर नई योजनाई सकारात्मक परिणाम लेकर के आएगी और भाईयों की सहायता प्राप्त कर पाएंगे अनियोजित खर्चे आपके आर्थिक स्तिति को डावांडोल कर सकते हैं माता से कुछ वेचारिक मदभेध हो सकते हैं इसलिए प्रेम पुरुन वे भार करें जिसके वज़े से आपका परिवारिक वातावर्ण तनाव भरा भी हो सकता है जीवन साती की आवश्यक्ताओं को पूरा करेंगे और आज का दिन खरीदारी करने के लिए अच्छा है विद्यार्थिवरग को अपनी योगिता परकने का आवसर मिलेगा नीजी संबंदों में प्रगारता आएगी जरूरी चीजों पर बाच्चीता आप कर पाएंगे तो आज आपको भाग गिकासाथ 86 प्रतिसत प्राप्तों होगा आज आपका भाग गिशाली अंक दो है शुबरंग आपका गुलाबी रंग है गुलाबी रंग का प्रयोग कारी चेतर में आज अधिक सधिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी चेतर में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्राता है कालिष्नान करने के पस्चाद भगवान शनी देवता के मंदिर में तेल का दान करें काली धज़ा का दान करें और शमी पत्र अर्पित करके ओम पिंगलाई नमा इस महा मंतर का अधिक सदिक संख्या में जाप करें एसा करने से कारेचेतर में आपको विशेश सफलता मिलेगी अगली राशी है करक करक राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा राजनीती से संबंदित व्यक्तियों को समाज सेवा का अवसर मिलेगा घर में अतिती आगमन का योग है और विद्यारती वरग गुरु जुनों के सहयोग से अपने लक्ष को पूरा करने का प्रेयत न करेंगे अपनी पढ़ाई पर फोकस आप रखें लगन से पढ़ाई लिखाई करेंगे तो काफी सफल रहेंगे कारी छेतर और सामाजिक जीवन में धेरिये वसंयम से काम ले सभी समस्याओं का अंता आप कर पाएंगे पिता का पूरा सहयोग आपको मिलेगा व्यवसाई से जुड़े जातों को ज़्यादा ध्यान लगाने की अवशकता रहेगी जिसकी वज़े से लाप की स्तितियां बहतर होगी कारी छेतर में अधिकारियों से तालमेल आपका बहतर रहेगा तो आज आपको भाग्य का साथ 90 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य साली अंकच्छे है शुबरंग आपका पीला रंग है पीले रंग का प्रयोग कारी छेतर में आज अधिक सधिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी छेतर में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्राता है कालिशनान करने के पस्चाथ काले वस्तर में काले तिल रखकर के शनी देवता के मंदिर में अर्पित करें शमी पत्र चड़ावें यथा शक्ती शनी देवता को द्रव्य दक्षना चड़ावें और ओम यमाई नमा इस महा मंतर का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें ऐसा करने से कारेश छेत्र में आपको विशे सफलता मिलेगी अगली रासी है सिम्व सिम्व राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा विध्यारती वर्ग लक्षों को पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत करेंगे तो सफल रहेंगे सरकारी नोकरी करते हैं तो आज आपको कारेश थल पर ज्यादा ध्यान देने की आवशकता होगी केरियर के लिए संगर्स कर रहे हैं तो वही काम करें जिसमें आपको सम्मान मिलें और घरेलो इस तर पर आपको काफी उतार चड़ाव देखने को मिल सकता है किसी पुराने मित्रक से मुलाकात के योग हैं उसके साथ पुरानी यादों को ताजा करते हैं अच्छा समय व्यतित करने का दिन हैं और प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से आपकी संपत्ती में व्रद्धी के योग हैं तो आज आपको भाग्य का साथ 84 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य साली अंक एक है शुबरंग आपका नारंगी रंग है नारंगी रंग का प्रयोग कारिछेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दि अधिक सदिक संख्या में जाप करें एसा करने से कारी छेतर में आपको विशेश सफलता मिलेगी। और आपका आर्थिक बोज भी कम होगा। अधिक संख्या में जाप करें एसा करने से कारी छेतर में आपको विशेश सफलता मिलेगी। अगले राशी है तुला तुला राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आप पराता से ही उरजाबान स्वयम को महसूस करेंगे। व्यापार या कारी छेतर में अपने बलबूते पर समस्याओं का हल निकाल पाएंगे। संतान के विवाह आदिकी चिंताएं खत्म होगी और उनके कारिस्थल पर तरक्की होने से मन प्रसन होगा। भूमी या वाहन आदि खरीदने के प्रबल योग हैं। हाला कि छात्रों को भविश्य के प्रति अधिक जागुरुक रोनने के आवशकता रहेगी। जीवन साती के साथ वाद विबात की आशंका बन रही है। शनी देवता की पूजन करें। और शनी देवता को पुष्प की माला अर्पित करके मिठाई का भोग लगावें। और ओम मंदा इनमाहन इस महा मंतर का यथा शक्ती जाप करें। ऐसा करने से कारे छेत्र में आपको विशेश सफलता मिलेगी। अगली राशी है व्रश्चिक। व्रश्चिक राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कि राजकी छेत्र से जुड़े जातकों को विशेश लाप के योग हैं। मान सम्मान प्राप्ती के योग हैं। व्यापारी वर्ग के लिए आज पहली प्रात्मिक्ता व्यवसाई की तरफ नजर रखना होना चाहिए। आज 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 के दिन कारेश लाप की प्राप्ती होगी। जाप करें। एसा करने से कारेश चेतर में आपको विशेश सफलता मिलेगी। अगली राशी है धनू। धनू राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। राजनीती से जुड़े जातकों को अच्छा जन समर्थन प्राप्त होगा। सरकारी छेतर से जुड़े जातकों को आज लाब होने के प्रबल्योग है। कोई अच्छी सूचना आपको मिल सकती है जिससे आपका मन प्रसन होगा। और पिता के सहयोग वा असिरबाद से कोई नई योजना की सुर्वात आप कर सकते हैं जिसका लाब भविश्य में आपको जरूर मिलेगा। अगर किसी परिशानी से आप गुजर रहे हैं तो इस्तितियां आपके नियंतरन में आ जाएगी। व्यापारी वर्ग को नगदी की समस्या का समाधान मिलेगा। आज लाइब आपकी बहतर रहेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ 85 प्रतिसत प्राप्त होगा। अगली राशी है मकर, मकर राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। व्यापारी वर्ग को प्रतियोगी प्रिक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत की आबाशकता रहेगी। साथी पिछले कुछ समय से चली आ रही समस्याओं से मुक्ति आपको मिलेगी। तो आज आपको भग्य का साथ 80% प्रतिसत प्राप्त होगा। आज आपका भग्य शाली अंक छे हैं शुबरंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कारी छेत्र में अज अधिक सधिक आप करेंगे तो आपको विशेश लापकी प्राप्ती होगी। तो आज के दिन कारी छेत्र में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाय इस प्रकार से हैं। दिरे दिरे करके सभी समस्याओं से आपको मुक्ती मिलेगी। घरिया आप इसमें जरूरी डाक्यूमेंट्स को समाल करके आप रखें। जीवन साती की तरफ से आर्थिक लाब मिल पाएगा। और रिस्तों में आपके मजबूती आएगी। पिता के स्वास्त का विशेश ध्यान रखें और अपनी दिन्चरिया उसी इसाप से आप तही करें। अधिक भागदोड मांसिक तनाव आपको दे सकती है। सायंकाल के समय परिवार में किसी व्यक्ति से मद्वेध हो सकता है। तो आज आपको भाग्य का साथ 83 प्रतिसत्थ प्राप्त होगा। तो आज आपका भाग्य शाली अंकछे हैं। शुबरंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कारी शेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे। तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी। तो आज के दिन कारी शेत्र में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाईस प्रकार से हैं। इस प्रकार से रहेगा कि विध्यारती वरग की किसी अनुभवी व्यक्ति से मुलाकात होने के योग हैं जिसका अनुभव और मार्ग दर्सन आपकी सहायता करेगा व्यापारी की यात्राएं आपकी सफल होगी परिवार पर जरूरत से ज़्यादा खर्च नहीं करें अन्यता आर्थिक स्थिति आपकी बिगड़ सकती है लाइप में कुछ नए अध्याय जुड़ेंगे जिससे मन आपका प्रसंद होगा इसी अवस्था में रहना पसंद आप करेंगे निवेस से आपको लाप के प्रबली होगे कर्ज से आपको राहत मिलेगी व्यापार व्यवसाय मे जिवन सांती की सलाह आपके लिए काफी फायदे मन साबित होगी तो आज आपको भाग्य का सांत 86 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंक दो है शुबरंग आपका लाल रंग है लाल रंग का प्रयोग कारी छेतर में आज अधिक सदिकाप करेंगे तो आ आज के दिन कारीचेतर में विशे सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से हैं कि प्राताहकाल इसनान करने के पस्चाथ शनी देवता को तेल से इसनान करावें शुद्ध जल अरपित करके मिठाई का भोग लगावें और ओम सम सनिश्चराइन महां इस म हमारे वीडियो को लाइक वशेयर अवश्य करें धन्यवाद जैसरी करश्नमित्रों फिर मिलेंगे